आस्ट्रेलिया में टेस्स सिरीज खेल रही भारतिय क्रिकेट टीम के लिए अच्छी खबर है चोट के कारट टीम से बाहर चल रहे औल राउंडर हार्दिक पांडिया फिट होकर फिर से मैदान पर लोट आए हैं वे ना सिर्फ मैदान पर लोटे बलकि फॉर्म में तेजी से वापसी के संकेत दिये हैं वे फिलहाल मुंबई के ररजी ट्रॉफी में एलीट ग्रूप का मुकाबला खेल रहे हैं और अपने वापसी वाले मैच में ही पांच विकेट जटिक चुके हैं हारदिक पांडिया ने अपने इस प्रदर्शन के बाद ऑस्टेलिया दौरे के लिए टीम इंडिया में वापसी का दावा ठोक दिया है भारतिय किरकेट टीम शुकरुआर को जब ऑस्टेलिया के खिलाफ पर्थ में दूसरा टेस मैच खेलने उतरी उससे करीब दो घंटे बाद ही हारदिक पांडिया भी मुंबई के मैदान पर उतरे वे उन्हें सितंबर को UAE में खेले गए पाकिस्तान से मैच के दौरान चोटिल हो गए थे पांडिया इसी कारण वेस्टेंडीस के खिलाफ मैच नहीं खेल पाए और उस्टेलिया दोरे के लिए भी टीम में नहीं चुने गए हाली में जब उन्होंने अपने फिट होने की घोशना की तब भारतिय किर्केट बोर्ड BCCI ने उन्हें रटजी मुकाबला खेलने कर फिटनेस साबित करने को कहा अमन यादो पंजाब के सरी दिल्ली अमन याद टतो है